बही ऐसा है आप जो याद दिलाएंगे कि 11 डिसेंबर को आपसे कोज साल पहले क्या हुआ था तो भूलने पाएंगे आप आज की तारीख गुड वानिंग वंस अगेन राशीयाओ के साथ में है आन रेडियो सिटी और 2001 11 डिसेंबर की वो सुभा कि जब आपने रेडियो सिटी को पहली बार सुना था और रेडियो सिटी पर किसी को पहली बार सुना था आज थोड़ा नस्टाल्जिक हो गए हम और आज लगनो के फिर्स्ट प्राइविट एफम रेडियो सिटी की फिर्स्ट वाइस को हम आपसे रूबरू करने जा रहे हैं नाम तो सुनाई होगा आपने, R.J. Veera is with us, good morning. Good morning, R.J. आश्टी, it's so nice to talk to you, yeah. अरे यार यार ये आवाज ना, oh God, ब्योशा होगा है, मैं, ने, ने, सम्हालो अपने आपको, सम्हालो. आज आपसे बात करने की एक बहुती खासमखासी वज़ा है, कि जो आपने अपने FB Profile पे शेया किया है, वो प्लीज वज़े बताईए लोगों को. वो बज़े ये है कि हमारी लाइफ का मोमेंटल स्टे था वो, क्युकि रेडियो सिटी लगनौ पहला प्राइवेज एफम जो था, 2001 ने, 11 तारीक को, तुबे 9 बज़े जो है, उसका एर जुपे वो गया, और तोच्छो अवाज किसकी थी, अमिता, आप बच्छन जी के अज़े हो जैसे आज 11 तारीक के अच्छी में हर 11 दिसम्मर को जाती हूं, तो मैम वो पहली लाइन जो आपने ओने बोली थी, आज वो ही अंदाज एक बर फेर से ताजा हो जाए तो, अच्छा, हेलो, रेडियो स्री लगनौ आप तुन रहे है, 91.1 पर वीरा को मॉनिंग वीरा माम आप खुद भी यह सचाही जानती हैं क्योंकि वो जो फैसिनेशन था रेडियो के लिए, रेडियो सिटी के लिए, वीरा वर्षा विनय के लिए, ओ माइ गाद, वो आज सच बताने हैं, तो किसी आज़े के लिए नहीं आ सकता? क्योंकि हम लोग सब नहीं थे प्रोफेशन में एक नहीं चीज थी और बहुत ही खुबसूरत चीज थी है, क्योंकि लिस्नर को लगा कि उन्हें नहीं दोस्त निल गए हैं, और वीरी एक्साहिते, यंग थे, सब बिलकुल एनर्जेटिक थे, कुछ भी कर गुजरने को तया हमारे लिए मौका था जितना की लिस्नर के लिए था, बहुत अच्छा लग रहा है आप से बात करके, I'm sure कि यह मुमेंट आज लखनव वाले जो विटनस कर रहे हैं, यह बहुत यादगार मुमेंट होगा, मैं एक बर फेर से, एक आपकी अंदाज में, अगर साइन आफ करे तो कैसे करेंगे? तो चलिए, इसी गुद गुदाती बात के बात, राशी आप से कहरे है टटटबाए, बाए, कल होगी मुलाकात, सुबाट साथ से ग्यारा, अन रेडियो सिटी, टेक एर!